नमस्कार विद्यार्थियों, आपका फिर से स्वागत है हमारे इस नए शानदार वीडियो में। इस वीडियो को देखने के बाद बच्चों आपके यहाँ पर बल्ले बल्ले मौज यहाँ पर होने वाली है। आप भवंडर भूचाल लाने वाले हैं, क्योंकि बच्चों मैं आपका वीडियो में लेकर आ चुका हूँ छत्तीसगढ़ बोर्ड कक्षा बारहवीं विषय भूगोल माह दिसंबर के असाइनमेंट का फुल सॉल्यूशन। यदि आप इस वीडियो को देखकर अपने असाइनमेंट को सोल्व कर लेते हो तो आपको 20 में से 20 नंबर लेने से आपका टीचर भी नहीं रोक पाएगा। तो बच्चों आपको इसको, आपको इसके लिए वीडियो को पूरा कंप्लीट वॉच करना है और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लेना है, ताकि हम जैसे ही कोई नया वीडियो अपलोड करें आपको उसका तुरंत नोटिफिकेशन मिल जाए। और वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो बच्चों लाइक कर दीजिए, क्योंकि हम आपके लिए इतनी मेहनत करते हैं, आपका एक लाइक का हक तो हम पर बनता ही है। चलिए अब हम वीडियो को बिना किसी देरी के यहाँ पर शुरू कर लेते हैं। तो देखिए बच्चों, पहला क्वेश्चन आपको यहाँ पर दिया गया है। सारे प्रश्न बच्चों हम बारी बारी किससे यहाँ पर देखकर समझने वाले हैं। पहला क्वेश्चन है बच्चों यहाँ पर, भारत में भू संसाधनों के विभिन्न प्रकार की पर्यावरणीय समस्या कौन सी है, उनका निदान कैसे किया जाए, है ना। कौन कौन से बच्चे जो है भू, भू संसाधन की समस्या है बच्चों आपको बताना उसके बारे में। तो देखिए बच्चों इसको उत्तर हम लिखेंगे, भारत में भू संसाधनों का निम्नीकरण एक गंभीर समस्या है जो कृषि विकास की दोषपूर्ण नीतियों के कारण उत्पन्न हुई है। भारत में कृषि भूमि की अनेक पर्णीय पर्णीय पर्यावरणीय समस्या है, जिनमें मृदा अपरदन, अत्यधिक सिंचाई, भूमि की गुणवत्ता में कमी, तीव्र हवाएं, लवणीकरण इत्यादि शामिल है। तो बच्चों देखिए यहाँ पर आपको देखिए सारे यहाँ पर दिए गए बच्चों, है ना। तो बच्चों देखिए पहला आप लिख देंगे बच्चों मृदा अपरदन, हेडिंग डालेंगे आप, है ना। जो समस्या आप लिख रहे हैं बच्चों उसकी आप जो डिटेल यहाँ पर लिख लेंगे। दूसरा बच्चों आप डालेंगे हेडिंग भूमि की गुणवत्ता में कमी, और उसकी सारी डिटेल आप यहाँ पर लिख लेंगे। तीसरी हेडिंग आप डालेंगे अत्यधिक सिंचाई, और इसकी आप जो डिटेल यहाँ पर लिख लेंगे। चौथी हेडिंग आप डालेंगे लवणीकरण, और उसकी डिटेल आप लिख लेंगे यहाँ से लेकर यहाँ तक। पांचवा लिखेंगे आप तीव्र पवने, और सारा बच्चों आप लिख लेंगे। अब हम बच्चों देखेंगे यहाँ पर समस्याओं के निदान के क्या क्या उपाय है, हम, है ना, क्या क्या उपाय करके हम इस समस्या को दूर कर सकते हैं। तो देखिए बच्चों पहला उपाय है इसका अत्यधिक वन लगाकर, दूसरा समय समय पर मृदा में उचित खनिज मिलाकर, तीसरा कृषि की उचित तकनीक अपनाकर, चौथा है ना। उपरोक्त समस्याओं के निदान के साथ साथ हमें इन समस्याओं को जन्म देने वाले क्रियाकलापों को नियंत्रित करना होगा। अब बच्चों देखिए, प्रश्न क्रमांक दो यहाँ पर आ जाता है, चावल उत्पादन के लिए आवश्यक भौगोलिक दशाओं का वर्णन कीजिए, है ना। कौन कौन सी भौगोलिक दशाएं होती है बच्चों, उनका वर्णन आपको करना है। बच्चों देखिए, आप मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको सभी विषयों के हल की प्ले लिस्ट की लिंक आपको दे दिया हूँ। आप इस वीडियो को पूरा देखने के बाद आप जिस भी विषय का हल देखना चाहे उस लिंक पर क्लिक करके आप देख सकते हैं। आपको किसी भी और अन्य चैनल पर भटकने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो बच्चों आइए हम प्रश्न क्रमांक दो को उत्तर यहाँ पर देख लेते हैं। चावल भारत के अधिकांश लोगों का खाद्यान्न है, है ना। कई सारे लोग जो है बच्चों, ज़्यादातर लोग जो भारत में है वे चावल का सेवन करते हैं। भारत चीन के बाद दूसरा सबसे बड़ा चावल उत्पादक देश है। चावल एक खरीफ की फसल है जिसे उगाने के लिए पहला प्रकृति, यह उष्णकटिबंधीय उपज है। दूसरा जलवायु उष्ण आर्द्र जलवायु उपयुक्त होती है। तीसरा तापमान बच्चों क्या होना चाहिए, बोते समय 20 डिग्री सेंटीग्रेड, पकते समय 27 डिग्री सेंटीग्रेड आवश्यक है। पकते समय खुला आकाश, चमकीली धूप उपज को बढ़ाती है। चौथा बच्चों देखिए, वर्षा कैसी होना चाहिए, 100 से 200 सेंटीमीटर वार्षिक वर्षा वाले क्षेत्र उपयुक्त है। कम वर्षा वाले क्षेत्रों में 200 सेंटीमीटर सिंचाई अनिवार्य है। पांचवा, मृदा कैसी होनी चाहिए बच्चों, चिकनी गहरी दोमट मृदा जिसमें चीका और जलोढ़ की मात्रा अधिक हो उपयुक्त होती है। पांचवा अगला बच्चों, भूमि कैसी होनी चाहिए, समतल खेत भूमि जो चारों ओर से चारों ओर से ऊंची मेड़ या फिर डांडा से घिरा हो अति आवश्यक है। सातवां, श्रम कैसे करना चाहिए बच्चों, सस्ते कुशल व अधिक श्रमों की आवश्यकता होती है। ऐसे क्षेत्र जहां वर्षा कम होती है वह चावल की सिंचाई की सहायता से उगाया जा, जाता है। चावल उत्तरी और उत्तरी पूर्व मैदानों, तटीय क्षेत्रों और डेल्टाई प्रदेशों में उगाया जाता है। नहरों के जल और नलकूपों की सघनता के कारण हरियाणा, पंजाब, पश्चिमी उत्तर प्रदेश और राजस्थान के कुछ कम वर्षा वाले क्षेत्रों में भी चावल की फसल उगाना संभव हो पाया है। अब बच्चों प्रश्न तीन हमें कह रहा है, आपको यहाँ पर जल संबंध प्रबंधन क्या होता है इसके बारे में आपको बताना है। क्या यह सतत पोषणीय विकास में एक महत्वपूर्ण भूमिका अदा कर सकता है? तो बच्चों देखिए, आप सबसे पहले हेडिंग डालेंगे जल संभर प्रबंधन।
तो आइए हम लिखते हैं, जल संभरण प्रबंधन से तात्पर्य मुख्य रूप से धरातलीय और भौम जल संसाधनों के दक्ष प्रबंधन से है। इसके अंतर्गत बहते जल को रोकना और विभिन्न विधियों जैसे अंतःस्रवण, तालाब, पुनर्भरण, कुओं आदि के द्वारा भौम जल का संचयन और पुनर्भरण शामिल है। इसके अंतर्गत सभी संसाधनों, प्राकृतिक और जल संभरण रहित सहित मानवीय संसाधनों के संरक्षण, पुनरुत्पादन और विवेकपूर्ण उपयोग को सम्मिलित किया जाता है। जल संभरण प्रबंधन सतत पोषणीय विकास में एक महत्वपूर्ण भूमिका अदा करता है। इसका मुख्य उद्देश्य प्राकृतिक संसाधनों और समाज के बीच संतुलन लाना है। केंद्रीय और राज्य सरकारों ने देश में अनेक जल संभरण विकास और प्रबंधन कार्यक्रम चलाए हैं। इन कार्यक्रमों में नीरू मीरू और अरवारी पानी संसद कार्यक्रम प्रमुख है, जिनके अंतर्गत लोगों के सहयोग ने विभिन्न जल संग्रहण संरचनाएँ जैसे तालाब की खुदाई व बाँध बनाए गए हैं। तमिलनाडु राज्य में जल संग्रहण संरचना जिसके द्वारा जल का संग्रहण किया जाता है को आवश्यक कर दिया गया है। इसके अतिरिक्त हरियाली केंद्र सरकार द्वारा चलाई गई जल संभरण विकास परियोजना है। इस परियोजना का उद्देश्य लोगों को पीने, सिंचाई तथा मत्स्य पालन के लिए जल संरक्षण के योग्य बनाना है। अन्य क्षेत्रों में भी जल संरक्षण संभरण विकास योजना पर्यावरण और अर्थव्यवस्था की कायापलट में सफल हुई है। आवश्यकता इस योजना के प्रति जागरूकता उत्पन्न करने की है और इसकी जल संसाधन प्रबंधन की है और इसकी जल संसाधन प्रबंधन धन उपागम द्वारा जल उपलब्धता सतत पोषणीय आधार पर की जा सकती है। अब बच्चों प्रश्न क्रमांक चार है आपका इस असाइनमेंट का आखिरी क्वेश्चन, भारत में जल विद्युत पर एक निबंध लिखिए। तो बच्चों इसका उत्तर आप देखिए, सबसे पहले आप सबसे पहले हेडिंग डालेंगे जल विद्युत। तो बच्चों इसका हम यहाँ पर लिखते हैं, जल विद्युत जो है ऊर्जा का असमाप्य परंपरागत स्रोत है जिसका उपयोग कृषि क्षेत्र, उद्योगों व घरेलू सेक्टरों में विभिन्न उपकरणों व मशीनों को चलाने के लिए किया जाता है। विद्युत कई अन्य स्रोतों से भी उत्पन्न की जाती है जिनमें ताप विद्युत व नाभिकीय ऊर्जा, सौर ऊर्जा, पवन ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदला जाता है। फिर इसे उपयोग हेतु मांग वाले क्षेत्रों को विद्युत ट्रांसमिशन लाइनों के द्वारा भेज दिया जाता है। किंतु जल विद्युत इन सब में सबसे में सबसे महत्वपूर्ण विद्युत स्रोत है।
क्योंकि नंबर ए, भारत में जल विद्युत उत्पादन के लिए आवश्यक दशाएं इसके अनुकूल है, जैसे यहाँ वर्ष भर बहने वाली सदा नीरा नदियाँ है। नंबर बी, हिमालय से निकलने वाली नदियों पर अनेक झरने, गॉर्ज व प्रपात मौजूद है, जहाँ विद्युत उत्पन्न करने के लिए प्राकृतिक दशाएं मौजूद है। नंबर सी, दक्षिण भारत की नदियाँ भी अपने प्रवाह के पठारी भागों में ऐसी ही अनुकूल परिस्थितियाँ प्रदान करती है, जहाँ बांध बनाकर जल विद्युत उत्पन्न की जा सकती है। इसके अलावा निम्नलिखित कारक भी इसके विकास में सहायक है। नंबर एक, भारत में बांध निर्माण के लिए आवश्यक प्रौद्योगिकी उपलब्ध है। नंबर दो, जल विद्युत केंद्र स्थापित करने से लेकर उपभोग क्षेत्रों तक विद्युत को पहुंचाने के लिए ट्रांसमिशन लाइनों का विकास व विस्तार परम आवश्यक है। अनेक विद्युत स्टेशनों व सब स्टेशनों के निर्माण में भारी निवेश की जरूरत होती है। भारत में इसका नेटवर्क विकसित किया जा रहा है। नंबर तीसरा, उपयोग के लिए विभिन्न उपकरणों व मशीनों के निर्माण के लिए औद्योगिक विकास व बाजार दोनों की आवश्यकता होती है। भारत में धीरे धीरे ही सही इनका विस्तार हो रहा है। नंबर चार, भारत में अनेक बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजनाओं का विकास जल विद्युत प्राप्त करने व सिंचाई के लिए नहरें विकसित करने के लिए किया गया है। नंबर पाँचवा, विद्युत को संरक्षित नहीं किया जा सकता, इसलिए इसके उत्पादन का तुरंत उपयोग होना आवश्यक है, अन्यथा यह व्यर्थ चली जाती है। अतः इसके उत्पादन व मांग के बीच समन्वय होना जरूरी है। नंबर छः, भारत में प्रतिवर्ष 322 किलोवाट आवर शक्ति उत्पन्न की जाती है, जबकि देश में कुल जल राशि से लगभग नब्बे हज़ार बिलियन एम डब्ल्यू जल विद्युत प्राप्त करने की क्षमता है। तो बच्चों, ये था आपका कक्षा बारह विषय भूगोल का असाइनमेंट का पूरा फुल सॉल्यूशन। उम्मीद है आपको वीडियो हेल्पफुल लगा तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लेना। मिलते हैं अगले किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।